आज मैं आपको एक नई तक्नीक जो ब्लॉकेज और कमजोर पंपिंग के रोगियों के लिए बहुत लाब्दाइक है वो बताता हूं इसके जरीए वाइपर, सर्जिरियों, अंजो प्लास्टी दोनों को टाला जा सकता है स्टेंट की कोई दर्वत नी और चीरफार की कोई दर्वत नी पूरी तरह से लॉन सर्जिकल बिना ओपरेशन की जाने वाली तक्नीक है इससे कहते हैं इसे कहते हैं इसे कमजोर पंपिंग वाले हाट और ब्लॉकेज वाले सबर से सो परसेंट वाले हाट के मरीज भी इसमें ठीक हो जाते हैं किसी तरह की कोई तकलिफ नी होती कोई रिस्क नी होती किसी तरह का कोई हॉस्पिटलाइसेशन नीं कोई बेवोश करने की जब्रुद नहीं कोई कॉण बिना ओपरेशन का इलाज है और यह इलाज अमेरिकन हार्ड असोसेशन और यूएस अफडी जो अमेरिक विश्व की सर्वोज संथा उससे मानित अप्राप्त है भारत में बहुत जगे किया जा रहा है और आज कल यह बहुत ही ज्यादा पॉपलर हो चुका है इसमें दो तरह कि में पार्ड होते हैं एक पेशिंट बैड होता है इस पेशिंट बैड में यह आप देख रहे हैं तीन तरह के कप्स लगाए जाते हैं जो कि हार्ड में के पेशिंट के हार्ड से इसीजी को लेकर सीधे मशीन में उसके सिगनल जाते हैं और मशीन में जो सिगनल जाते हैं उससे इस मशीन को दुबारा सिगनल आते हैं, जो हार्ट फैल रहा होता है, उस समय मशीन पंप करती है, यह आटमेटिक मशीन है, पूरी तरह से सिंक्रोनाइजड होकर चलती है, और किसी भी तरह की इसमें कोई प्रोब्लम होने की, किसी तरह की कोई दिक्कत होने की कोई पॉ ब्लॉकेज वाले, वीक पंपिंग वाले, सभी इसमें बिना ऑपरेशन की स्वस्त हो जाते हैं, और यूएस अफबी ऐसे मानितव राप्तिस इलाज को भारत में कई सो सेंटर्स में किया जा रहा है, जो की इरदर रोगियों के लिए सर्वश्रेस्ट इलाज है, आज इस इ किसी में तरह की सर्जिरी के लिए हार्ट के ब्लॉकेज के रोगियों को, हार्ट की वीक पंपिंग वाले रोगियों को, आपरेशन की कोई जरूरत नहीं करते हैं,